दोस्तों पुजारा के इस सतक को सलाम करने के लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजिए भारत और श्रीलंका के बीच जारी टेस्ट सीरीज का पहला मैच काले इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला जा रहा है टीम इंडिया टॉस जीत कर पहले बल्ले बाजी कर रही है कप्तान कोहली ने रोहित शर्मा की जगेह अभिनव मुकुंद को मौका दिया है लंच तक भारतियर टीम ने एक विकेट खोकर 115 रन बना लिये थे टीम इंडिया ने पहले दिन टीम ब्रेक तक दो विकेट पर 282 रन बना लिये थे भारत की तरफ से शिखर धवन ने 190 रन बनाए टीम ब्रेक के बाद कप्तान कोहली भी कुछ खास बैटिंग का प्रदशन नहीं कर सके और तीम रन बनाकर आउट हो गए सलामी बल्ले बाजचेते श्वर पुजारा एक 109 और एजिंकन रहाने 13 बनाकर प्रीज पर मौजूद हैं भारत का स्को तीन विकेट के नुकसान पर 300 रन के पार हो चुका है पुजारा ने जबर्दस्ट बैटिंग का नजारा दिखाते हुए अपने टेस्ट क्रिकेट करिया का बारह बास सतक बनाया पुजारा ने एक विकेट किरने के बाद तीम इंडिया को अच्छे से संभाल और शिखर धवन का अच्छा साथ निभाया पुजारा ने अपने 100 रन बनाने में 8 चोके मारे पहले बल्ले बाजी करने उतरी टीम इंडिया की शुरू आत अच्छी नहीं रही चोटिल के एल राहूल की जगे टीम में शामिल किये गए मुकुंद सिर्फ 12 रन बनाकर पवेलियन लोग गए मुकुंद का विकेट श्रीलंकाई तेज गेंबाज नुवाल प्रदीप ने ली इसके बाद प्रीज पर उतरे पुजाराने धवन का साथ दिया दोनों के बीच अब तक 100 रनों से ज्यादा की साजहदारी हो चुकी है ओपनिंग करनी उतरे शिखर धवन ने अपने अच्छे फॉर्म को बरकरार रखते हुए अपना शतक पूरा किया अपना चौथा अर्धशतक पूरा करनी के लिए धवननी को 62 के इंदों का सामना किया